यह गुंड़ा वाला टॉय बनाने के लिए यहां मैंने जो है 36 पंदे डाले है 36 पंदे डाले बाद सीधी तरफ से सीधा और उटे तरफ से वोटा जो जैसे कि हम संपल भिनाई करते हैं वैसे बिनते हुए हमने यहां पर जो है साथ सलाईया बिल लिया है तो देखे तो ऐसे गिन सकते हैं 1,2,3,4,5,6,7 बीचे से भी आप काउंट कर सकते हैं इसको थोड़ा खीच करके यहां देखें 1,2,3,4,5,6,7 सेहन सलाई बिनने के बाद यह मेरे उल्टे साइड से हम यह चेंज करते हैं अब जो है हमारा यहां से ब्लू कलर काटेंगे और यह हमारा जो है देखे पिंक शेयडेड हैं उन्हें यलो पिंक मिला हुआ शेयड विन नहीं आप इस कलर से जो है हम दोनों साइड से सीधे तरब से भी उल्टा उल्टा बीनेंगे और उल्टे तरब से भी उल्टा उल्टा बीनते वे हम आठ धारियां बनाएंगे इधर से भी उल्टा और सीधे तरब से भी उल्टा बीनते वे आठ धारियां बनाते हैं फिर उसके बाद हम आगे देखते हैं कैसे यह बनेगा यह देखे मेरा सीधे साइड आगया सीधे साइड भी हम उल्टा-उल्टा ही बीनेंगे प्रेला फंदा उतार लेते हैं यह देखे मोटी एक धारी बनेगे इसी तरह से आठ धारियां हम बनाएंगे यहाँ पर दिखे थाड़े सिक्स पंदे के मैंने साइड भी नी फिर उसके बाद दो साइड से उल्टा-उल्टा यहाँ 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 इसके बाद उल्टे तरफ से पूरी हमने ब्लू बनाया है फिर सीधे तरफ से चार सलाई मैंने दो सीधा दो उल्टा दो सीधा दो उल्टा करके बनाया उल्टे तरफ से पूरी सलाई उल्ट उल्टी बनाई इस तरफ से मैंने चार सलाई बिल्ली है अब इसके बाद जो है एक यहाँ हमारा वन टू त्री पोर सलाई दो उल्टा दो सीधा बन गया फिर एक सलाई और बनाएंगे फिर उल्टे साइड से पूरा सीधा सीधा बिल्टे हैं यह चोथी सलाई मेरे बन रही है दो उल्टा और दो सीधा और उल्टे तरफ से पूरी सलाई हमारी सीधी सीधी बन जाएगी अब हमने उल्टे तरफ पूरी उल्टी सलाई बनाई ती और अब जो है हम यहां पर यह पूरी सलाई सीधा सीधा बिनेंगे उल्टे तरफ से पूरी सलाई जो है, हम सीधा-सीधा बिनेंगे, इस तरह से मेरी एक धारी आ जाएगी, और मेरा ये कैप पॉलो पॉर्शन बनना शुरू हो जाएगा, यहां पर देखिए, मेरा फुरा सीधा-सीधा हो जाएगा, अब हम ये सीधे तरब से आगे, अब मेरे फंदे कम होना शुरू होँगे, पहले हम तीन फंदे बिनेंगे, एक, वान, टू, थ्री, फिर दो फंदे का एक फंदा करेंगे, इसी तरह थे तीन बिने बाद, चौते फंदे, दो फंदे एक साथ बिनेगे और ये पूजी सलाई कमप्लेट हो ज़गी, यह उल्टे साइड है पुरा फंदे हमारे उल्टे बिनाएंगे यहां कोई फंदे कम नहीं होगे अब यह मैं नेक्स लो सीधे तरफ आ गया अब मैंने तीन फंदा बिन के जोड़ा बिना था अब दो फंदा बिन के दो फंदे का एक फंदा करेंगे यह दो फंदा हो गया दो फंदे बाद दो फंदे का एक फंदा फिर कम होगा सीधे साइड़ में एक दोडू सीधा सीधा भी ने फिर दो का एक इसी तरफ अब करिक्रीस हम रफ़ते जाएंगे फिर यह मेरा उल्डी साइड आगै उल्टी साइड पुरा विनाएगा जो और है पिर आपक से पहले मिरे दो पंद साथ जोड देखनी पिर साथ ौर फिर दो फंदे का एक फंदा फिर एक सीधा फिर दो फंदे का एक फंदा इस तरह से सलाई कंप्लीट करेंगे और उल्टे तरफ से पूरा उल्टा बिना जाएगा इतना बिंके फिर देखते हैं अब देखे अब सीधे साइड आगे अब जो है दो फंदा एक साथ दो फंदा साथ इस तरह से पूरी सलाई बिनाएगी जोड़ा जोड़ा ये तो का एक फिर अगला पंदाद दो का एक फिर ये दो का एक उल्टे तरफ से जो है पूरा उल्टा उल्टा बिन जाएगा देखें हमारे हो गए बन टू त्री पॉर पाइर सिक्स सेवन एट आठ फंदे बच्चे हैं कि उल्टे तब से उल्टा बिन के सीधे साइड में आते हैं अब यह मेरा सीधे साइड आगए अब यहां सा लूंबा थ्रेड लेकर तो कट करेंगे और सुई में डालेंगे और साथ पंदे जो हम एक साथ सुई से बंद कर देते हैं बंद करने तरीका पता ही है यह सारा पंदे हम से भीने उतार लेंगे कि एक फिर एक पर आउस को सिल लेते हैं सभी फंदों पीट में सुस्थ में डालते हुए कि फुल है ना अब यहां पर जो है यहां से लगे यहां तक हम यह पूरी सिलाई कर देंगे और फिर यहां से हम इसमें रूई भरेंगे या फाइबर भरेंगे उसके बाद जो है सीधा करके यहां पर हम आईज लगाएंगे फिर मुझ बनाएंगे जैसे इसको हम यहां पर को डेकुरेट कर सकते हैं टोपी को आगे इसको फिर हम बनाते हैं फिर इसके ना सिलाई करेंग तब इसका फेस हम बनाना देखते हैं यह देखिए मेरा सिलाग्या इसको हम सीधा करते हैं सीधा करने के बाद है इधर से हम इसमें कॉटन या पाइबर या पुराने कत्रन या पुराने उन इसमें हम भरेंगे उसके बाद हम इसका प्रेस का कॉर्शन डेकॉरेट करते हैं यहां में देखिए मैंने सिलाई कर दिया और इसको अब सीधा कर देते हैं अब यहां से हम इसमें कॉटन भरेंगे थोड़ा करके पॉर्टन या फाइबर जो भी है आपके पास यह पुराने कत्रन है उन के टुकड़े पड़े रहते बच्चे वे तो इस तरह से आप इसमें कुछ भी भड़ सकते हैं इसके बाद जो है यहां से इसको हम सिलाई कर देंगे उसको सिलने के लिए जो है हर एक फंदे के बीच में से एक छोड़के ऐसे हम इसके बीच में से सुई निकालते हैं इसको फिर टाइट कर देंगे तो यह मेरा बंद हो जाएगा और इसको अच्छे से हम मजबूत कर देते हैं कि खुले नहीं और इसमें से रूब यह कॉटन जो भी हम इसमें भारे हैं वो निकले बाहर इसके बाद जो है यह जो मेरा सिलाई वाला है इसको पीछे का पॉर्शन रखेंगे और यहां सामने की तरफ जो है यहां पर हम आइस बनाएंगे और इसका मूब बनाएंगे और इसको हम जो है डेकरेट करते हैं यहां वान टू थ्री चोड़के यहां पर एक आँख लगाएंगे तो यहां पर हम गुबली आइज यह मोती जो भी आपको मिल जाए इसानी से वह आप लगा सकते हैं क्योंकि यह कार्टून करेक्टर है तो कैसे भी आप इसे डेकरेट कर सकती हैं यहां मैं मोती यहां पर लगा रही हूं क्या रहां में यहां पर लगाएंगे यहां और लोकिने ह passé कि जोड़ी हैं। मैंकलकिनी हम नकिफ़ू। जंट हमकिनी हम जट चानले को लोड़ी भी खी democr کی औरर अजयों कि खी में her नजये कि खी अगी fan कर दो कि यह दिखिए मेरा संदर से कुड़ा मन के तयाद हो गया जो कि आप बच्छों को गिफ्टी भी कर सकते हैं अगर आपके घर में चोटे बच्चे है तो उसे खेलने के लिए भी मिल जाएगा इसमें यह वाशेविल भी है अराम से यह आप भूल भी सकते गंदा हो गया कि र्ए और महीं आ इसी कि तरह से एक ओर बनाया इसे मैंने जो है यह बंका बं कैप कि यहां पर बनाजय को यहां प्रूसेसजे क कायप और यह वीडियो में डाल चुके हैं ए इंब को है इस तरह से हम बड़े और चोटे साइस में यह तो इबना सकते हैं और कुई भी अपने मन पसें कलर भी लगा सकते हैं अगर आपको आइडिया अच्छा अज़ा लगा हो तो मुझे जरूत कमंट बॉक्स में बताएं अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बलकुल नहीं भूले थैंक यू वाचिंग माई दिस वीडियो